वेल्कम स्टूडेंट्स तो आज हम एक बहुत इंपोर्टेंट च्योरम करने जा रहे हैं और इस थ्योरम की हैप से हमारे पार जितनी भी होर च्योरम्स हैं सबसे पहले अच्छी से समझते हैं क्या कहा है कि अगर हम एक कोई भी कनेक्टिट सेट लेते हैं सबसेट होता है process होता है और यहाँ पर ए और ब यहाँपर ऑर इक तरह से में सब्रेक्टिट सेट है ऑजो और यह वी हमारे पास एक सबसेट होता है जहां एम चन्ते हैगा यह यह कुछना का हुछत है की तो में देखिए मै पिछ्ट, स्पेज्स है और आ डी हमें सपरेटियों साध्स दिह हैं उससे पहले म wines इते थि वहें वहाएं रिखी के लिए जोर हम मुझा उपकोल T20 जो भी होऊँ जाएगी और एक की इंटसेक्शन करेंगे बीक के साथ वह Sतेफेशन करेंगे तो जड़ेगा यह मारे पास सपСТप्रों सेक्स की अब हम क्या करते हैं E एक कोई भी Connected Satellite ले लेते हैं In X में तो that means जो हमारे पास E, Tau E ये Subspace होगी वो क्या बन जाएगी एक Connected Space बन जाएगी तो अब देखिए जो E है वो हमें दिया होगा वो Subset है Y का अगर E Y का Subset है तो that means E सेट किसके इककोल हो जाएगा Intersection Y के Simple S result है ये तो तो यहां से मारे पास जो E है वो किसके इककोल आजाएगा हमारे पास E Intersection Y Y क्या है A Union B तो that means E जो सेट है हमारे पास वो इककोल हो जाएगा A Intersection A Union E Intersection B इसके इककोल हो जाएगा ये सेट हमारे पास तो सबसे पहले देखिए अब हम ये प्रूफ करेंगे कि जो ये सेट है हमारे पास A Intersection A A Intersection B सबसे वह इनको Disjoint प्रूफ करते हैं तो इस जोइन के लिए इस इंपलसी हम इनकी इंटरसेक्शन ले लेंगे तो ये बन जाएगा हमारे पास और A और B की इंटरसेक्शन एंटी है तो ये मारे पास एंटी सेट बन लेका अब हम इनको Simplicity के लिए A1 Union A2 मान लेते हैं Simplicity के लिए Means जो A1 है मारे पास वो A Intersection A है और A2 जो है वो मारे पास E Intersection भी है तो अब हम प्रूफ क्या करेंगे कि A1 की अगर हम Intersection करेंगे A2 के Closure के साथ In Space E अब देखिए जो हमारे पास ये E Space है इसमें उसका Closure लेना है हमाँ वो क्या होगा एंटी उसके बाद A1 की अगर हम वो क्या होगा एंटी अब हमने ये फ्रूफ करना है देखिए अब भी तक जो हमने फाइंड किया था वो हमने ये short formula लिख लिए था और हमको जो ये result है इसको प्रूफ करना था तो उसके लिए अब हम A1 intersection A2 ये find out करते हैं तो देखिए A1 सेट हमें क्या स्पोस किया था E intersection A अब A2 E का closure किसके कुल हो जाएगा हमारे बास उसका जो closure है स्पेस में उसकी intersection कर देंगे हम E के साथ उसके बाद E intersection A intersection A2 का closure रोइट पर किसके equal है इसकी intersection कर देंगे E के साथ तो इसको हम इस तरह से लिख सकते हैं A intersection B closure A की intersection B closure और यहाँ पर E ही पड़ा है तो इसको हम इस तरह से लिख सकते हैं और A की जब हम intersection करेंगे B closure के साथ तो हमें मिलेगा empty set और इसकी intersection करेंगे तो हमें empty मिलेगा हमने इसको empty group कर दिया similarly अब हम A1 का closure है E इसकी intersection कर देंगे A2 के साथ तो यह हमें मिल जाएगा अब A1 E closure किसकी कुल हो जाएगा intersection E के और intersection करेंगे A2 A2 हमें गिवन है E intersection B अब A1 का closure किसकी कुल है हमारे पास इसकी intersection E intersection E intersection B तो यह बन जाएगा हमारे पास एक तरह से यह बन जाएगा अब देखिए यह हमें empty दिया होगा है तो यह empty की intersection हो जाएगी हमारे पास इसके साथ तो its means यह हमारे पास empty हो जाएगा तो means अब यह हमने proof कर दिया यह दोनों के दोनों हमारे पास X क्या है disjoint such怎麼 देखिए अब हमारे पास क्या आगया था हमारे पास जो e set है याट मीज इसेट है उसको हमने लिखा A1 union A2 और हमने यह प्रूफ कर दिया A1 की जब हम इंटर्सेक्शन करेंगे एक एमटी सेट है और A1 क्लोजर E की जब हम इंटर्सेक्शन करेंगे A2 के साथ वह एक एमटी सेट है तो इतमींज हम यह कह सकते हैं कि जो A1 है और A2 है यह हमारे पास क्या बन गए एक तरह से बन गए इन ताव I. जो हमारे पास 이 की सब स्पेस है उसमें की यह प्रूफ कर दीजगां यह हमारे पास एक सब्電क ही त means जो ए सब्सको हमने दो सब्सक्राइब कर दिया और यह दोनों सेट्स हमारे पार दिस जोइंट है यह वह दो सब्सक्राइब कर दिया हुआ तो यह तो possible ही नहीं है यह हमें connected है और हमने इनको दो separated sets के union में लिख दिया तो that means यहां से क्या implies हो जाएगा अब कि A1 हमारे पास या तो A1 को empty होना पड़ेगा या तो A2 को empty होना पड़ेगा इन दोनों में से किसे न किसी एक को empty होना पड़ेगा वरना हमारे पास जो E set है वो disconnected हो जाएगा बटी तो में connected दिया हुए तो इन दोनों में से किसे न किसी एक को empty होना पड़ेगा तो फॉस्ट पार देखते हैं जब हमारे पास A1 set empty हो जाएगा तो जो E है वो किसके को हो जाएगा हमारे पास A2 के A2 means A intersection B that is E set हमारे पास वो E intersection B के E equal हो गया means E की जब हमने B के साथ intersection की तो हमें E ही मिल गया it means E contained हो जाएगा B में देखिए यहां से प्रूफ हो गया कि अगर हमें एक connected set लेते हैं अगर वो किन्टेंड हो जाएगा देखिए यहां से प्रूफ हो गया कि अगर हमें एक connected set लेते हैं अगर वो किनी दो सब प्रूफ होता है तो वो से या तो A में contained होगा या तो वो B में जाएफभ कैनी